Hello everyone, yes very good evening to all. कैसे हो आप सब? Hope you are fine. जी हाँ, ऑडियो वीडियो एक बार बता दो, क्लियर आ रही है सभी को? एकदम वॉइस वगैरह सही है? फटाफट से लाइव आ जाइए और लाइक शेयर कर दीजिए भी सेशन को फटाफट। Yes, a very good evening to all. So आप सबका स्वागत है macroeconomics की इस पहली क्लास में। ये macroeconomics की सीरीज़ जो यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट चलने वाली है आप सबके लिए, इसकी पहली क्लास में आप सबका स्वागत है। एक बार फटाफट से लाइक शेयर कर दीजिए और मुझे थम्स अप दे के बता दीजिए कि सब कुछ फाइन है। सो, नए सिरे से हम स्टार्ट कर रहे हैं macroeconomics को। बात करेंगे आज क्लासिकल एंड Keynesian economics की, ठीक है। तो मैं आपको एट the end वो भी बताऊंगी कि मैंने किन किन रेफरेंस बुक्स की हेल्प से जो आज का लेक्चर है वो आपके लिए तैयार किया है। सो फटाफट से एक बार शेयरिंग बना दीजिए ताकि कम से कम यहाँ पे सत्तर अस्सी बच्चे लाइव आ जाएं क्लास को देखने के लिए। यस, और अपना पेन पेपर भी निकाल लीजिए चीज़ों को नोट डाउन करने के लिए। टेलीग्राम में नोटिफिकेशन चला गया ना? जी चला गया है। Yes, very good evening, good evening to all, good evening. Yes, pen paper निकाल लिया सभी ने to write down the things, to draw the diagrams, to write down the pin points, main points, highlighted points. चलो, so let's start the class, the classical theory of employment. Classical theory of employment. So आप सबको पहले तो ये पता होना चाहिए क्लासिकल इकोनॉमिस्ट होते कौन कौन से हैं। क्लासिकल इकोनॉमिस्ट में सबसे पहले जिसका नाम आता है एडम स्मिथ और दूसरे नंबर पे जिसका नाम आता है वो है रिकार्डो। ये दो जो हैं ये हमारे क्लासिकल इकोनॉमिस्ट हैं, Adam Smith and Ricardo, most important, ठीक है।
सो, जब भी अर्थ economics की स्टार्ट हुआ, economics स्टार्ट हुई थी ना, तो सबसे पहले क्लासिकल्स ही आए थे। जब भी आपको कोई क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पूछा जाता है ना, तो आंखें बंद करके पहले नंबर पे क्लासिकल्स लगा दिया करें, क्योंकि कोई भी इकोनॉमिक थ्योरी की बात करें तो उसमें सबसे पहले क्लासिकल्स की थ्योरी ही आई है। ठीक है, सो जो क्लासिकल्स थे ये बिलीव करते हैं, करते थे कि जो फुल एम्प्लॉयमेंट है इकॉनमी में, फुल एम्प्लॉयमेंट ये एक नॉर्मल सिचुएशन है, यानी कि कोई भी इकॉनमी जो है वो फुल एम्प्लॉयमेंट में ही रहती है। फुल एम्प्लॉयमेंट एक ऐसी मार्केट सिचुएशन है जिसमें वो सभी लोग जो काम करना चाहते हैं उनको नौकरियां मिल जाती हैं। ठीक है, सो फुल एम्प्लॉयमेंट उनके लिए एक नॉर्मल सिचुएशन है, और अगर इस फुल एम्प्लॉयमेंट से हटते हैं, अगर इस फुल एम्प्लॉयमेंट से कोई डेविएशन होती है तो तब इकॉनमी में कुछ एबनॉर्मल आएगा, यानी कि फुल एम्प्लॉयमेंट एक नॉर्मल सिचुएशन है। जबकि असल में हम रियलिटी में देखें तो हमको आसपास अपने कहीं भी फुल एम्प्लॉयमेंट नज़र नहीं आती। बहुत सारे लोग हैं जो काम करना चाहते हैं बट उनके लिए नौकरियां अवेलेबल नहीं हैं। बट क्लासिकल्स का ये मानना था कि इकॉनमी में फुल एम्प्लॉयमेंट एक नॉर्मल सिचुएशन है, जितने काम करना चाहते हैं सबको जो है वो नौकरियां मिल जाती हैं। फाइन, अगला अजम्पशंस इसकी मेन पढ़ते हैं। एक मैंने आपको बता दिया फुल एम्प्लॉयमेंट। सबसे दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट अजम्पशन यहाँ पे laissez faire capitalist economy. So laissez faire system कौन सा सिस्टम है जहाँ पे गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस नहीं है, जिसमें सरकार की कोई दखल अंदाजी नहीं है। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी वही होती है जिसमें सरकार की दखल अंदाजी नहीं होती, पूंजीपतियों का राज होता है। ठीक है, क्लोज्ड इकोनॉमी है, किसी तरह का हम अंतरराष्ट्रीय व्यापार यहाँ पे नहीं कर रहे। Labour market and perfect market जो है इसमें परफेक्ट कंपटीशन है। और मैं ये सब चीज़ें आपको माइक्रो economics का जो कोर्स था theory of distribution, theory of factor pricing, उसमें समझा चुकी हूँ कि अगर लेबर मार्केट में परफेक्ट कंपटीशन हो तो क्या होता है, अगर प्रोडक्ट मार्केट में परफेक्ट कंपटीशन हो तो क्या होता है, है ना। लेबर मार्केट वाला वही V M P is equal to M R P and V M P is the demand curve for labour करवाया था ना थ्योरी ऑफ फैक्टर प्राइसिंग में मैंने ये सब आपको। और प्रोडक्ट मार्केट में अगर परफेक्ट कंपटीशन है simply M C M R and ये डायग्रामेटिकली थ्रू की जो एम सी है वो एम आर को कट करता है फ्रॉम बिलो। लेबर होमोजीनियस है, हेट्रोजीनियस नहीं है, एक ही तरह का है लेबर, उसमें स्किल जो है वो एक ही तरह की है। टोटल आउटपुट जो है वो कंजम्पशन एंड इन्वेस्टमेंट में डिवाइड हुआ हुआ। आई आई होप कि आप सबको कंजम्पशन एंड इन्वेस्टमेंट में फ़र्क पता होगा। अगर मैंने अगर मैंने सेल्फ ड्राइव के लिए अपनी फैमिली के लिए गाड़ी खरीदी तो दिस इज़ माई कंजम्पशन।
अगर गाड़ी इसलिए खरीदी कि एक ड्राइवर की तरह, यानी कि मुझे वो गाड़ी को ओला में या ऊबर में लगा के एक टैक्सी सर्विस का काम करना है, है ना, तो it will be my investment. Quantity of money जो है इसमें गिवन है, माना जाता है, और जो मनी है वो मीडियम ऑफ एक्सचेंज का काम करता है, यानी कि मनी का एक ही काम है मीडियम ऑफ एक्सचेंज, यानी कि क्लासिकल्स ने मनी के स्टोर ऑफ वैल्यू वाले फंक्शन को इग्नोर किया है, ठीक है। वेजेस एंड प्राइजेस जो है पूरी तरह से फ्लेक्सिबल हैं। वेजेस एंड प्राइजेस फ्लेक्सिबल हैं, इसी कारण तो इसी कारण तो जो हमारा इक्विलिब्रियम है वो गवर्नमेंट के इंटरफेरेंस के बिना आ जाता है, ठीक है, क्योंकि वेजेस एंड प्राइजेस फ्लेक्सिबल है। अभी डायग्रामेटिकली समझेंगे। परफेक्ट इंफॉर्मेशन है मार्केट में। Money wages and real wages जो है डायरेक्टली रिलेटेड है, मतलब अगर मनी वेज बढ़ेगी तो रियल वेज भी बढ़ेगी, प्रोपोर्शनली, एक डायरेक्टली रिलेट कर रही हूँ। सेविंग्स एंड इंटरेस्ट इन्वेस्टमेंट जो है इसमें इक्वालिटी है, यानी कि सेविंग्स इक्वल टू इन्वेस्टमेंट, और इस सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट में जो इक्वालिटी है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट के थ्रू आती है, ठीक है। ये हम डायग्राम से अभी समझेंगे। टेक्निकल नॉलेज यहाँ पे गिवन है, कैपिटल गिवन है, law of diminishing returns operate होता है, मतलब सारा समझा है हमने डिमिनिशिंग रिटर्न्स वाला लॉ। अगर हम फिक्स्ड फैक्टर के साथ वेरिएबल फैक्टर की क्वांटिटी बढ़ाते जाए बढ़ाते जाए, एक लिमिट से ज़्यादा बढ़ा दे तो अल्टीमेटली हमारी प्रोडक्शन कम होनी शुरू हो जाती है। लॉन्ग रन अज्यूम करता है ये, ठीक है, in which all factors are variable. So जो क्लासिकल डॉक्ट्राइन है ना, इसी में हम सेज लॉ ऑफ पढ़ते हैं, Say's law of market. So Say's law of market basically supply creates its own demand, supply creates its own demand. ये किसने कहा है? ये से, सेज ने कहा है, सेज ने कहा है, और ये डॉक्ट्राइन क्लासिकल्स से ही रिलेट करता है, ठीक है। इसका मतलब है कि सप्लाई एंड डिमांड जो है वो अल्टीमेटली इक्वल रहते हैं, ठीक है, अल्टीमेटली इक्वल रहते हैं। सो, यहाँ पे बार्टर सिस्टम, बार्टर सिस्टम क्या है, जिस जिसमें गुड्स जो है, गुड्स के गुड्स खरीद कर गुड्स ही बेचे जाते हैं, जहाँ पे मनी अभी नहीं आया था। सेज लॉ ऑफ मार्केट में बार्टर सिस्टम की बात की गई थी, ठीक है। किसी भी तरह की ओवर प्रोडक्शन नहीं होगी, इकॉनमी में इक्विलिब्रियम रहेगा, यानी कि जितना प्रोड्यूस हुआ वो सारा डिमांड हो जाएगा, बिक जाएगा, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं बचेगा, ठीक है। एंड ये सारा हमने पढ़ लिया Say's law of market. Laws की बेसिक इम्प्लीकेशंस ये मैंने आपको भी समझाई हैं, वही हैं जो अलग पॉइंट है वो समझा देती हूँ। जैसे ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट वाला थोड़ा अलग पॉइंट है एंड बाकी वही है। ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट का मतलब क्या है कि अगर गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं कर रही इकोनॉमी में, है ना, तो जो हमारी मार्केट फोर्सेस है डिमांड एंड सप्लाई की, है ना, वो ऑटोमेटिकली इकोनॉमी को इक्विलिब्रियम में ले आएंगी। इसको हम अभी डायग्रामेटिकली समझेंगे। ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट का मतलब होता है गवर्नमेंट के इंटरफेरेंस के बिना जो एडजस्टमेंट हो रही है, ठीक है। सो, देखिए अब ये थोड़ा डायग्रामेटिकली हम इन चीज़ों को समझते हैं। सो क्लासिकल थ्योरी कहती है कि जो आउटपुट है ना, it is increasing function of the number of workers. यानी कि ध्यान से समझिए, जैसे जैसे नंबर ऑफ वर्कर्स बढ़ते हैं वैसे वैसे मेरा आउटपुट भी बढ़ रहा है, but up to a point. याद करो हमने अजम्पशंस में पढ़ा था डिमिनिशिंग रिटर्न्स। डिमिनिशिंग रिटर्न्स, अगर मैं ज़रूरत से ज़्यादा लेबर हायर कर दूंगी तो अल्टीमेटली यहाँ पे मेरे रिटर्न्स डिमिनिश होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। But after a point diminishing returns start. समझ आई ना? स्टार्टिंग में तो लेबर बढ़ने से आउटपुट बढ़ेगा, बट एक पॉइंट के बाद लेबर बढ़ने से आउटपुट कम होना शुरू हो जाएगा, ठीक। फिर आता है आगे labour market equilibrium. Labour market equilibrium का मतलब है कि जो सप्लाई है लेबर की वो लेबर की डिमांड के इक्वल है। सबसे पहले हम मतलब समझ, समझते हैं what is the meaning of supply of labour and demand of labour. Exam में लेबर सप्लाई से क्वेश्चन आया था, ठीक है। सो देखिए, सप्लाई ऑफ लेबर का मतलब होता है लेबर सप्लाई। जो लोग काम करने के लिए तैयार हैं वो सारे लेबर सप्लाई में आते हैं, और जो लोग काम कर रहे हैं वो भी इसमें आते हैं, यानी कि जो एम्प्लॉयड हैं प्लस जो अनएम्प्लॉयड हैं वो लेबर सप्लाई में ही आते हैं। एक होती है लेबर सप्लाई, एक होती है वर्कफोर्स। लेबर सप्लाई में वो सारे आ, बंदे आते हैं जो काम करना चाहते हैं, जिनको काम नहीं मिल रहा, प्लस जो काम कर रहे हैं। वर्कफोर्स में सिर्फ वही आते हैं जो काम कर रहे हैं बस, ठीक है। सो डिमांड ऑफ लेबर यानी कि जो फैक्ट्रीज हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, उनको कितना लेबर चाहिए, ठीक है। तो लेबर मार्केट इक्विलिब्रियम यानी कि demand for labour and supply for labour equal है। तो ये इक्वालिटी किसके थ्रू डिटरमाइन होती है? वेज रेट के थ्रू डिटरमाइन होती है। तो अब ध्यान से बात समझिएगा, हमने अभी एजम्पशन पढ़ी थी that wages are flexible. Assumption पढ़ी थी कि वेजेस जो हैं ये फ्लेक्सिबल हैं, है ना। तो इसका क्या मतलब है? अब मान लीजिए कि शॉर्ट रन में, शॉर्ट रन में वेजेस मेरी बढ़ जाती हैं, तो वेजेस बढ़ने से जो लेबर की सप्लाई है वो लेबर की डिमांड से बढ़ जाएगी, बढ़ जाएगी, है ना। तो अब ध्यान से सोच के देखिए, जब काम करने वाले बड़े लोग हैं बट जो हायर करने जो फैक्ट्रीज हैं उनको इतना लेबर चाहिए नहीं, काम बहुत लोग, भीड़ लगी हुई है लाइनों की, है ना, बट इंडस्ट्रीज़ को इतना लेबर नहीं चाहिए। तो इंडस्ट्रीज़ क्या करेंगे, वेजेस कम कर देंगे। उनको पता है इतना लेबर है जिसको काम की ज़रूरत है, अगर मैं वेज को कम भी कर देता हूँ तभी मेरे पास आ ही जाएंगे कोई ना कोई तो, है ना। So they will reduce the wage rate. Ultimately in long run हम फिर से इक्विलिब्रियम सिचुएशन पर पहुंच गए। इसी तरह से शॉर्ट रन में अगर फिर वेज कम हो जाती है, यानी कि क्लासिकल्स बोल रहे हैं कि डेविएशंस पॉसिबल हैं, बट सिर्फ शॉर्ट रन में पॉसिबल है, है ना। Ultimately in the long run सब कुछ इक्विलिब्रियम में आ जाता है। क्यों आ जाता है? क्योंकि वेजेस फ्लेक्सिबल है, ठीक है। सो, फिर से अगर वेज रेट कम होगी तो डिमांड फॉर लेबर बढ़ जाएगी, जब लेबर की डिमांड बढ़ेगी तो जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो वेजेस को बढ़ा देंगे। अल्टीमेटली लॉन्ग रन में हम फिर इक्विलिब्रियम पर आ गए। और ये सब चीज़ें गवर्नमेंट की सहायता से बिना हुई है, गवर्नमेंट के इंटरफेरेंस के बिना। एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, demand for labour is decreasing function of real wage rate. Demand for labour is a decreasing function of real wage rate. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर मेरा वेज रेट जो है वो बढ़ेगा तो मेरी डिमांड फॉर लेबर कम होगी। क्यों? मान लीजिए मैं, मेरी एक कंपनी है, मेरी एक फैक्ट्री है, ठीक है, तो डिमांड फॉर लेबर बढ़ेगा, मुझे बहुत लेबर है जो काम पर रखने के लिए चाहिए, डिमांड फॉर लेबर बहुत है, तो मैं वेज रेट कम कर दूंगी, क्योंकि मैं, मैं सैलरीज, मेरा बजट तो फिक्स है ना, अब मैं सैलरीज कम कर दूंगी क्योंकि मुझे ज़्यादा लेबर चाहिए, मुझे ज़्यादा लेबर को सैलरीज देनी पड़ेंगी, तो मैं पर यूनिट के अकॉर्डिंगली उनकी सैलरीज कम कर दूंगी। यानी कि डिमांड फॉर लेबर बढ़ेगी तो वेज रेट कम होगी, और अगर सप्लाई फॉर लेबर बढ़ेगी तो वेज रेट बढ़ेगी, ठीक है। सो दैट्स द थिंग। हाँ, so it is wage rate, if wage rate will increase then supply for labour will increase, and if wage rate will increase demand for labour will decrease. ये चीज़ है इसमें, ठीक है ना। तो अगर वेजेस बढ़ेंगी तो सप्लाई फॉर लेबर बढ़ेगी, क्योंकि ज़्यादा तनख्वाह पर सभी काम करना चाहते हैं, सभी चाहते हैं कि हम ज़्यादा तनख्वाह पर काम करें, बट वेज रेट बढ़ने से डिमांड फॉर लेबर कम होगी, क्योंकि मुझे अगर सैलरीज वर्कर्स को ज़्यादा देनी पड़े तो मैं उनकी डिमांड कम कर दूंगी, ठीक है। अगर मुझे उनकी सैलरीज कम देनी पड़े तो मैं उनकी डिमांड को बढ़ाऊंगी। बात समझे हो ना? इज इट फाइन ना? आप सब, आप सबकी ये टेंडेंसी रहती है कि अगर आपको ज़्यादा सैलरी मिलेगी अगर आप तब काम करना चाहेंगे, अगर कम सैलरी मिल रही है तो आप कहेंगे नहीं हमको नहीं नौकरी करनी, है ना। वही चीज़ है, वेज रेट ज़्यादा होगी तो सप्लाई फॉर लेबर बढ़ेगी, ज़्यादा लोग काम करने के लिए तैयार होंगे, ठीक है।
फाइन, ये सब समझ आ गया। आगे देखिए goods market equilibrium. So goods market equilibrium में हम बात करते हैं सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट की। तो सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट में इक्वालिटी आ रही है रेट ऑफ इंटरेस्ट के थ्रू, रेट ऑफ इंटरेस्ट के थ्रू। अब यहाँ पे एक चीज़ समझिए, जब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ता है तो सेविंग बढ़ती है, बट अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ता है तो इन्वेस्टमेंट कम होती है। ठीक है, अगर मुझे बैंक्स में पैसे जमा करवा के ज़्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है, एफडीज़ पर ज़्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है, तो मैं सेविंग ज़्यादा करूँगी। बट अगर मुझे रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा मिल रहा है तो मैं इन्वेस्टमेंट कम करूँगी, क्योंकि मैं सेव ज़्यादा करूँगी ऑब्वियसली, है ना। अगर मैं सेव ज़्यादा करूँगी तो यानी कि मैं इन्वेस्ट कम करूँगी। यहाँ आप इसको इस तरह से भी ले सकते हैं कि अगर मुझे जो लोन्स, दो तरह के रेट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं, एक वो जो मुझे बैंक्स के द्वारा मिलता है, एक वो जो मैं बैंक्स पे से लोन लेने पर उनको देती हूँ। अगर हम इसको दूसरी तरह से समझें, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा यानी कि लोग लोन्स कम लेंगे क्योंकि उनको लोन्स महंगे पड़ेंगे, तो वो इन्वेस्टमेंट कम करेंगे। फाइन, समझ आया? तो यहाँ पे इक्विलिब्रियम है। अगर rate of interest short run में बढ़ जाता है तो सेविंग्स इन्वेस्टमेंट से बढ़ जाती हैं। सेविंग्स ज़्यादा बढ़ने के कारण जो बैंक्स हैं वो रेट ऑफ इंटरेस्ट को फिर कम कर देते हैं। अल्टीमेटली हम लॉन्ग रन में इक्विलिब्रियम पर पहुंच जाते हैं। ठीक है, अगला चीज़ जो है मनी मार्केट इक्विलिब्रियम क्लासिकल्स में। तो जो क्लासिकल्स हैं ना, इन्होंने जो हम फिशर थ्योरी पढ़ते हैं डिमांड फॉर मनी की, उसमें हम इक्वेशन लेते हैं M V is equal to P T, है ना। इसी इक्वेशन के आधार पर क्लासिकल्स ने यहाँ पे बात की है। इस इक्वेशन का क्या मतलब है? That is money supply, that is velocity of money, that is price level and that is transactions, trade transactions. तो क्लासिकल्स कहते हैं कि इस इक्वेशन में हम we and T को कांस्टेंट रखते हैं। क्या रखते हैं? कांस्टेंट। V क्या है? Velocity, number of times a unit of money changes hand to hand. एक रुपया मान लीजिए, एक दस रुपये हैं, तो दस रुपये मान लीजिए मैंने अर्न किए, तो मैंने कमा कर अपनी बेटी को दिए। मेरी बेटी मार्केट में गई, उसने आ, अंकल से कोई चीज़ ली, कुछ बाय किया और उसने उस अंकल को वो पैसे दे दिए। अंकल घर गया, उसने अपने बेटे को वो दस रुपये दे दिए। That is a velocity of money, कि जो करेंसी है वो हैंड टू हैंड कितनी चेंज हो रही है, कितने हाथों में चेंज हो रही है। सो, क्लासिकल्स ने कहा है यहाँ पे हम वी एंड टी को कांस्टेंट रखेंगे और रिलेशनशिप जो है ना वो सिर्फ एम एंड पी में ही है, यानी कि एम बढ़ने से पी बढ़ेगा। एम क्या है? Money supply. अगर इकॉनमी में मनी सप्लाई बढ़ेगी तो उससे प्राइस लेवल बढ़ेगा। बट याद रखिएगा ये उल्टा नहीं हो सकता। अगर मैं कहूँ प्राइस लेवल बढ़ने से मनी सप्लाई बढ़ेगी, इट इज़ नॉट पॉसिबल. ठीक है, सिर्फ मनी सप्लाई के बढ़ने से ही प्राइस लेवल बढ़ता है, ठीक है। सो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये मेरा एम वी कर्व है, जब ये आगे गया ये मनी सप्लाई का कर्व है। जैसे ही मेरी मनी सप्लाई बढ़ती है, मेरा मनी सप्लाई का कर्व आगे जाता है, इसी के साथ प्राइस लेवल भी मेरा बढ़ जाता है पी टू पी वन, ठीक है, फाइन। यही चीज़ जो मैंने आपको समझाई है अभी। अब क्रिटिसिज्म, जो क्लासिकल थ्योरी है उसके थोड़े क्रिटिसिज्म देखते हैं क्या क्या है। सो केन्स ने जो क्लासिकल थ्योरी है ना, इसको क्रिटिसाइज केन्स ने किया है। केन्स ने तो पूरा मतलब क्लासिकल्स को जमकर क्रिटिसाइज किया है कि ये इन्होंने बोल कैसे दिया कि लेजेस फेयर पॉलिसी काम करेगी, विदाउट गवर्नमेंट इंटरफेरेंस ऐसा हो सकता है। बहुत चीज़ें उसने क्रिटिसाइज की। पहली चीज़ केन्स कहता है हाउ इज़ इट पॉसिबल कि इकॉनमी में फुल एम्प्लॉयमेंट हो, नहीं हो सकती। केन्स कहता है इकॉनमी में हमेशा अंडर एम्प्लॉयमेंट रहती है, फुल एम्प्लॉयमेंट कभी नहीं होती, यानी कि जितने लोग काम करना चाहते हैं उनको काम नहीं मिलता। There is always under employment equilibrium. दूसरा, केन्स ने सेज लॉ को क्रिटिसाइज किया। सेज लॉ ने कहा था कि सप्लाई एंड डिमांड इक्वल है, बट केन्स कहता है नहीं, इकॉनमी में कभी भी जितना सप्लाई हुआ वह हुआ है वो डिमांड नहीं होता। Self adjustment not possible. Self adjustment यानी कि गवर्नमेंट के इंटरफेरेंस के बिना चीज़ें अपने आप एडजस्ट नहीं होती। के क्लासिकल्स ने कहा था कि सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट में जो इक्वालिटी आती है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट के थ्रू आती है, बट केन्स ने कहा है कि सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट में जो इक्वालिटी आती है वो इनकम के कारण आती है। फाइन। क्लासिकल्स ने कहा था मनी न्यूट्रल, अभी ये न्यूट्रल वाला कंसेप्ट हम समझेंगे, बट केन्स ने कहा नहीं, मनी न्यूट्रल नहीं है, ठीक है। क्लासिकल्स ने कहा कि स्टेट इंटरवेंशन ज़रूरी नहीं है, गवर्नमेंट ना दखल दे, काम चल जाएगा। केन्स कहता है स्टेट इंटरवेंशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। क्लासिकल्स ने जो क्वांटिटी थ्योरी ऑफ मनी है जो हमने अभी ली थी M V is equal to P T, इसको भी क्रिटिसाइज़ किया है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ केन्स ने कहा है कि long run, in long run we are all dead, in long run we are all dead. लंबे समय में तो हम सभी मर जाते हैं, सो लंबा समय किसने देखा है? तो जो थ्योरी बनानी है it should be applicable in short run only. Classicals की थ्योरी लॉन्ग रन के बिहाफ पे थी ना, इसीलिए केन्स ने उसे क्रिटिसाइज़ किया है कि जो लॉन्ग रन है वो अनरियलिस्टिक होता है। फाइन। अभी क्लासिकल्स का ये जो लास्ट कंसेप्ट है क्लासिकल डिकॉटमी, जिसे हम न्यूट्रलिटी ऑफ मनी के नाम से जानते हैं, उसके बारे में थोड़ा समझेंगे। यहाँ तक बताइए किसी को कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ सब, सबको समझ में आ गया है?
समझे इसे? सही चल रहा है सब कुछ, आवाज़ आ रही है, कोई रिप्लाई नहीं आया आपका, समझ आ गया यहाँ तक? लेक्चरशिप इंटरव्यू में किस तरह के क्वेश्चन, इस पर मैं एक शॉर्ट बना दूंगी विजय लक्ष्मी जी, ठीक है, जल्द ही इस पर एक शॉर्ट बना दूंगी। So classical dichotomy, classical dichotomy का यहाँ पे मतलब है, देखिए कि इकोनॉमी में दो सेक्टर्स एग्जिस्ट करते हैं, एक रियल सेक्टर और एक मॉनेटरी सेक्टर, ठीक है, और ये दोनों सेक्टर्स एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है, यानी कि डिपेंड नहीं करते एक दूसरे पे। ध्यान से समझिए, complete independence of real variables from nominal variables. Real variables जो है वो नॉमिनल वेरिएबल से बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, यानी कि अगर नॉमिनल वेरिएबल्स में किसी भी तरह का कोई चेंज आता है, ठीक है, तो उससे रियल वेरिएबल्स इफेक्टेड नहीं होते। फाइन। इसका ये भी मतलब आप कह सकते हैं कि मनी जो है वो न्यूट्रल है, मनी न्यूट्रल है, यानी कि अगर मनी में नॉमिनल वेरिएबल में कोई चेंज आता है तो उसका इफेक्ट रियल वेरिएबल पर नहीं पड़ता, यानी कि उसका इफेक्ट, मनी का जो इफेक्ट है वो न्यूट्रल है, ठीक है। Money impact prices and hence only affects the money में किसी भी तरह का कोई चेंज आता है तो उससे सिर्फ नॉमिनल वेरिएबल्स पर फर्क पड़ता है, रियल वेरिएबल्स पर नहीं, ठीक है। फाइन, समझ में आया? सो क्या देखिए, रियल वेरिएबल्स बहुत बार आपको समझाए हैं, क्या होती हैं real wages, what is the difference between nominal nominal and real concept, आप बताएंगे मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में, I will see, क्योंकि ये चीज़ मैंने अपनी पुरानी क्लासेस में बहुत बार बताई हुई है, रियल एंड नॉमिनल में डिफरेंट। आप मुझे इस वीडियो के कमेंट में बताएंगे, और अगर नहीं समझ में आता तो अगली क्लास जो हमारी कल है उसके लाइव सेशन में आके मुझसे डाउट क्लियर करेंगे, I will tell you, ठीक है। आगे देखिए, आगे आगे आपका classical aggregate supply curve. So ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ध्यान रखिएगा कि जो क्लासिकल्स हैं उनका जो सप्लाई कर्व है वो कैसा बनता है, long run aggregate supply curve you can say. So classicals का एग्रीगेट सप्लाई कर्व इस तरह से बनता है, ठीक है, इस तरह से, that is long run aggregate supply curve.
You can see here is price level and here is output या इनकम। ठीक है, तो प्राइस में चेंजेस आने से यहाँ पे आउटपुट पे कोई भी इफेक्ट जो है वो नहीं पड़ रहा। In long run aggregate supply curve आपका वर्टिकल स्ट्रेट लाइन बनता है। और एक चीज़ यहाँ पे और याद रखना, the other important thing you have to remember कि जो क्लासिकल्स हैं ना वो सप्लाई साइड पे फोकस कर रहे हैं, सप्लाई साइड पे फोकस करते हैं, और जो केन्जियंस हैं ये डिमांड साइड पे फोकस करते हैं। ठीक, ठीक है जी। चलो अगला देखते हैं केन्स। तो क्लासिकल्स क्लियर है जी, क्लासिकल्स में कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? Let's start the Keynesian theory. Keynes theory of employment. So Keynes की बुक का नाम सबको पता है, बताइए कब आई थी ये बुक, अभी बताइए मुझे। General theory of employment interest and money, जिसमें उसने क्लासिकल थ्योरी को चैलेंज किया था, बताइए। तो मैंने एक बार कहीं से पढ़ा था कि ये जो केन्स था ना, उस टाइम पर भी ना सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम्स हुआ करते थे, जैसे हमारे अब आई ए एस I P S होते हैं। तो मैंने सुना था कि उस टाइम जब क्लासिकल्स का सिस्टम चलता था तो केन्स इन एग्ज़ाम्स में बैठा था, और केन्स ने जब सिविल सर्विस का एग्ज़ाम दिया था तो एज you know वहाँ पे अपने व्यू पॉइंट्स पूछे जाते हैं, आप चीज़ों को अपने पॉइंट ऑफ व्यू से इलेबोरेट कर सकते हैं। तो केन्स ने अपने एग्ज़ाम में अपने व्यू पॉइंट्स दिए, एज you know कि वो क्लासिकल्स के अगेंस्ट था and he criticise the classical system. तो दैट्स द रीज़न कि उसको एग्ज़ाम में फ़ेल कर दिया गया और उसका एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ। उसके बाद उसने अपनी ये बुक लिखी थी जनरल थ्योरी वाली, इतनी सक्सेसफुल रही, पूरी इकोनॉमिक थ्योरी में इस बुक ने रेवोल्यूशन क्रिएट की। ठीक है, अभी भी मुझे ऐसा लगता है कि क्लासिकल्स के ज़्यादा केन्जियंस जो हैं ये ज़्यादा लोकप्रिय हैं, इनके जो सिद्धांत हैं वो बहुत लोकप्रिय हैं, ज़्यादा लोकप्रिय हैं। हाँ, 1936, यस। चलो, सो अभी उस टाइम पर 1929 के आसपास डिप्रेशन आया था, डिप्रेशन के हालात आए थे पूरी दुनिया में, पूरे वर्ल्ड में उस डिप्रेशन का असर बड़ा था। यूएस डिप्रेशन था, तो यूएस डिप्रेशन था, एक बार चेक कर लीजिएगा, आई थिंक यूएस डिप्रेशन ही था, पूरे वर्ल्ड पे उसके इफेक्ट पड़े थे। तो उस टाइम पर गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस के बिना वो डिप्रेशन काबू में नहीं आ रहा था। तो उस टाइम केन्स ने क्लासिकल्स को चैलेंज किया था कि where are the invisible hands of Adam Smith. अब एडम स्मिथ के यहाँ पे इनविजिबल हैंड्स कहाँ पे हैं? इनविजिबल हैंड्स वही hands, demand market and demand and market supply वाली फोर्सेस जो ऑटोमेटिकली इकोनॉमी को इक्विलिब्रियम में ले आती हैं गवर्नमेंट के इंटरफेरेंस के बिना। So Keynes called where are this invisible hands of Adam Smith. Depression तो ठीक कर नहीं पाए। तो उस टाइम पर केन्स ने फिस्कल पॉलिसी को बताया था कि जो ये जो गवर्नमेंटल पॉलिसीज होती है, जैसे फिस्कल पॉलिसी गवर्नमेंट की पॉलिसी है, ये इकोनॉमी को इन बुरे हालातों से निकाल सकती है, डिप्रेशन से बाहर निकाल सकती है। तो उसने ये चीज़ एम्पिरिकल एविडेंस मतलब प्रूव किया इस चीज़ को कि जो गवर्नमेंट इंटरफेरेंस है ये कहीं ना कहीं ज़रूरी होती है जब इकॉनमी के हालात काफ़ी ख़राब हो जाते हैं। तो अच्छा, ये हो गया आपका। तो ये पहले देख लो एक बार, फिर हम आगे स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप में से कोई भी पूरा कोर्स मेरा ज्वाइन करना चाहता है Unacademy प्लस पे, तो आपको बता दूं कि अभी ऑफ़र भी चल रहा है। ये कोड है मेरा SIMAR10 डिस्काउंट कोड है, अभी ऑफ़र चल रहा है। ये ऑफ़र है आपका, अगर आप छः महीने की लेते हैं तो वन मंथ एक्स्ट्रा, बारह महीने की ले रहे हैं दो महीने एक्स्ट्रा। इक्कीस तारीख यानी कि सिर्फ ये ऑफ़र आज तक की है, कल नहीं होगा। तो इसमें आप एनरोल कर सकते हैं। मे बी पारुल जी दिवाली से पहले आ जानी चाहिए आंसर की। So Keynes theory of employment, principle of effective demand. कईयों की तो इस बार दिवाली अच्छी रहने वाली है, कईयों की ख़राब रहने वाली है, है ना, रिजल्ट की वजह से। सो इफेक्टिव डिमांड के बारे में समझते हैं पहले, केन्स के इफेक्टिव डिमांड के प्रिंसिपल के बारे में। सो इफेक्टिव डिमांड का क्या मतलब होता है? इफेक्टिव डिमांड एक वो लेवल है जहाँ पे इकोनॉमी में aggregate demand and aggregate supply जो है वो इक्वल रहते हैं। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि ये जो इफेक्टिव डिमांड का कंसेप्ट है ये किसने दिया है, तो इफेक्टिव डिमांड का कंसेप्ट केन्स ने दिया है। इफेक्टिव डिमांड एक वो लेवल है जहाँ पे aggregate demand and aggregate supply equal रहते हैं। तो ये समझिए थोड़ा सा इस टेबल के थ्रू। केन्स कहता है, ये केन्स की बात कर रहे हैं हम, कि जो एग्रीगेट इफेक्टिव डिमांड है वो दो चीज़ों पे यहाँ पे डिपेंड करेगी। देखिए एक चीज़ ध्यान से समझ लीजिए मेरी कि जो केन्स है ना उसने सिर्फ एग्रीगेट डिमांड की यहाँ पे बात की है, क्योंकि उसने एग्रीगेट सप्लाई को कांस्टेंट माना है। आप सबको मैंने अभी बताया था कि केन्स ने सप्लाई साइड की बात नहीं की, उसने सिर्फ डिमांड साइड की बात की है। तो उसने जो एग्रीगेट सप्लाई है उसको कांस्टेंट माना है। केन्स ने शॉर्ट रन की बात की है तो उसने कहा कि शॉर्ट रन में एग्रीगेट सप्लाई कांस्टेंट रहता है, चेंजेस सिर्फ एग्रीगेट डिमांड में आते हैं। ठीक है, एक उसने और इक्विलिब्रियम दिया है, Aggregate demand is equal to aggregate supply, exam में ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ सकता है। Aggregate demand is equal to consumption plus investment, जो मैंने यहाँ पे आपको दिखाई है, and aggregate supply is equal to consumption plus savings. ठीक है, तो केन्स ने इस साइड को कांस्टेंट माना है, चेंजेस सिर्फ इस साइड में ही कंसीडर किए हैं। फाइन। सो अब देखिए जो कंजम्पशन डिमांड है ये आगे दो चीज़ों पे डिपेंड करती है, कौन सी, income and propensity to consume. और जो इन्वेस्टमेंट है ये दो चीज़ों पे डिपेंड करती है, rate of interest and MEC, that is marginal efficiency of capital. ठीक है, सो कंजम्पशन किस पे डिपेंड करती है, इनकम पर एंड प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम पर। इन्वेस्टमेंट किस पे डिपेंड करती है, रेट ऑफ इंटरेस्ट पर एंड एमईसी पर। ध्यान से एक बात समझिए, जब पूछा जाए कि केन्स के अकॉर्डिंग इन्वेस्टमेंट डिपेंड किस पे करती है, डिपेंड वो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ही करती है। बट अगर पूछा जाए केन्स के अकॉर्डिंगली सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट में इक्विलिब्रियम किसके थ्रू जनरेट होता है, तो वो इनकम के थ्रू होता है। ठीक है, वो इनकम के थ्रू होता है। अब देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट आगे डिपेंड करता है मनी सप्लाई पर एंड लिक्विडिटी प्रेफरेंस पे। मनी सप्लाई आप सबको पता है, मॉनेटरी पॉलिसी हम सबने कई बार पढ़ी हुई है। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा तो मनी सप्लाई पे उसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है, मनी सप्लाई बढ़ता है, है ना, प्राइसेस बढ़ते हैं। एंड लिक्विडिटी प्रेफरेंस, ये हम केन्स की थ्योरी पढ़ेंगे कि लिक्विडिटी प्रेफरेंस का मतलब है कि लोग अपने हाथों में कितना पैसा रखना चाहते हैं। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो जो स्पेकुलेटिव डिमांड फॉर मनी है, स्पेकुलेटिव डिमांड फॉर मनी वो क्या होती है, कम होती है, है ना, क्योंकि लोग हाथों में फिर कम पैसा रखेंगे, बैंकों में ज़्यादा जमा करवाएंगे। सो कुल मिला के रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने से लिक्विडिटी प्रेफरेंस कम होती है और रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने से मनी सप्लाई भी कम होती है। इनमें नेगेटिव रिलेशनशिप है। ठीक है, फाइन। आगे दूसरा जो है MEC, marginal efficiency of capital क्या होता है, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट फ्रॉम इन्वेस्टमेंट, कि इन्वेस्टमेंट से कितने प्रॉफिट की उम्मीद है मुझे। ठीक है, सो ये दो चीज़ों पे डिपेंड करता है, कैपिटल की कॉस्ट एंड प्रोस्पेक्टिव प्रॉफिट्स। मेरा जो कैपिटल है उस पर मेरी कॉस्ट कितनी लगी और प्रोस्पेक्टिव यील्ड मतलब लाइफ टाइम मैं उस कैपिटल से कितना कमा सकता हूँ, लाइफ टाइम मेरी उस कैपिटल से कितनी यील्ड रहेगी, कितनी अर्निंग्स रहेंगी। फाइन, सो इस पे डिपेंड करती है एमईसी। देखिए जितनी ज़्यादा आपकी कैपिटल की कॉस्ट कम होगी, कम होगी, आप कह सकते हैं कि उससे एक्सपेक्टेड प्रॉफिट उतना ही ज़्यादा होगा, है ना। सो ये दो चीज़ें नेगेटिवली रिलेट करेंगी। बट प्रोस्पेक्टेड प्रॉफिट्स जितने ज़्यादा, प्रोस्पेक्टिव मतलब आने वाले टाइम में प्रॉफिट्स जितने ज़्यादा होंगे एमईसी उतनी ही ज़्यादा होगी। ठीक है, फाइन। तो ये सब चीज़ें आपको समझ में आ गई। आगे चलते हैं।
अच्छा, यहाँ पे कुछ और बेसिक सी चीज़ें आपको क्लियर करवानी है, मुझे ब्लैंक स्लाइड पे करवा दें, यहाँ पे करते हैं। सो देखिए, जैसे क्लासिकल्स ने कहा था ना कि फुल एम्प्लॉयमेंट है, फुल एम्प्लॉयमेंट है, केन्जियंस ने कहा है कि अंडर एम्प्लॉयमेंट है, <coughs> अंडर एम्प्लॉयमेंट है। क्लासिकल्स ने कहा है गवर्नमेंट इंटरफेरेंस की ज़रूरत नहीं है, केन्जियंस ने कहा है है। क्लासिकल्स ने लॉन्ग रन की बात की है और केन्जियंस ने शॉर्ट रन की बात की है, ठीक है। क्लासिकल्स ने मनी को सिर्फ मीडियम ऑफ एक्सचेंज कहा है, जबकि केन्जियंस ने मनी को एक और फंक्शन दे दिया, कौन सा? स्टोर ऑफ वैल्यू। मतलब मीडियम ऑफ एक्सचेंज के साथ साथ मनी जो है वो स्टोर ऑफ वैल्यू का रोल भी अदा अदा करता है। Fine, these are the basic differences. हाँ, जो क्लासिकल्स थे इसमें किसी तरह की मनी इल्यूजन नहीं थी। अभी मनी इल्यूजन का कंसेप्ट समझेंगे। There is no money illusion. जो केन्जियन है इसमें मनी इल्यूजन है। एग्जाम में क्वेश्चन आया था मनी इल्यूजन का कंसेप्ट किसने दिया है? मनी इल्यूजन का कंसेप्ट फिशर ने दिया है, ठीक है, फिशर ने दिया है। अच्छा, एक चीज़ और, डिमांड फॉर लेबर जो है ना ये रियल वेजेस का फंक्शन है और सप्लाई फॉर लेबर जो है ये मनी वेजेस का फंक्शन है। ध्यान दोबारा से सुन लीजिए, केन्स की थ्योरी में जो डिमांड फॉर लेबर है वो रियल वेजेस का फंक्शन है। रियल वेजेस का फार्मूला होता है, रियल वेजेस का फार्मूला होता है money wages divide by price, ठीक है, money wages divide by price, बात समझे। एंड जो सप्लाई फॉर लेबर है वो उसने कहा है सिर्फ मनी वेजेस का फंक्शन है और जो डिमांड फॉर लेबर है वो रियल वेजेस का function. This is very important concept. But जो क्लासिकल्स हैं इसमें ये दोनों ही रियल वेजेस का फंक्शन है, supply for labour and demand for labour दोनों ही रियल वेजेस का फंक्शन है, ठीक है, ठीक है। अब आप पूछोगे वाई दिस, ऐसा क्यों, बड़ी डिटेल जा, में जाए, इतनी डिटेल एग्जाम में तो पूछी नहीं जाती, चलो मैं बता देती हूँ। सप्लाई फॉर लेबर जो है ये यहाँ पे नॉमिनल वेजेस का फंक्शन क्यों है, रियल का क्यों नहीं है?
क्योंकि यहाँ पे मनी इल्यूजन है, क्योंकि यहाँ पे वर्कर्स को मनी इल्यूजन है। वर्कर्स ये चीज़ समझ नहीं पाते कि प्राइजेस बढ़ने से हमारी जो रियल वेजेस हैं वो कम हो रही हैं। रियल वेजेस क्या होती हैं, what is the meaning of real wages? देखिए एग्जाम्पल समझिए। मान लीजिए मेरी 2011 में इनकम थी 10,000, ठीक है, और प्राइस लेवल था 4%। मेरी 2012 में इनकम फिर से 10,000 ही रह गई और प्राइस लेवल हो गया 5%। So you can conclude from it कि मेरी मनी वेजेस तो कांस्टेंट रही, सेम रही, बट मेरी रियल वेजेस क्या हुई हैं, कम हुई हैं। क्यों कम हुई हैं? क्योंकि पहले मैं 10,000 से जितनी चीज़ें ले सकती थी ना, अब मैं 10,000 से उतनी चीज़ें नहीं ले सकती क्योंकि प्राइजेस बढ़ गए हैं। That is the example of declining real wages. तो केन्स की थ्योरी में वर्कर्स समझ नहीं पाते कि उन प्राइजेस के बढ़ने से उन, उनकी रियल वेजेस में कोई चेंज आ रहा है, उनको नहीं समझ में आता। That's the thing money illusion. तो दैट्स वाई मनी इल्यूजन के कारण जो लेबर की सप्लाई है वो सिर्फ मनी वेजेस का फंक्शन है, वो रियल वेजेस का फंक्शन नहीं है, ठीक है। तो ये अभी हम और डिटेल में पढ़ेंगे। अभी देखिएगा न्यू क्लासिकल्स न्यू केन्सियंस में ये सारे कंसेप्ट आपको कितने अच्छे से क्लियर हो जाने हैं सारे। हाँ, एक चीज़ और है, जो क्लासिकल्स हैं इसमें वेजेस के फ्लेक्सिबिलिटी की बात कही गई है कि वेजेस फ्लेक्सिबल हैं, बट केन्सियंस में वेजेस की रिजिडिटी की बात कही गई है कि वेजेस फ्लेक्सिबल नहीं है, वेजेस रिजिड है, कांस्टेंट है, ठीक है, ये चीज़। अच्छा, अभी पढ़ा तो वैसे काफ़ी है बट इतना अभी लेक्चर का टाइम हो गया आपका। ये था बेसिकली मनी वेज रिजिडिटी, ये सारी आपको चीज़ें समझानी थी अभी मैंने। अच्छा, हम ऐसा करते हैं, इस चीज़ को बस समझ लेते हैं, ये जो है ये हम नेक्स्ट लेक्चर में कर लेंगे, सिर्फ इस चीज़ को समझ लेते हैं क्योंकि जो अभी समझाया है ये चीज़ इससे ही रिलेटेड है। तो अभी मैंने आपको बताया कि केन्सियन के मॉडल में वेज रिजिडिटी की बात कही गई है, यानी कि वेजेस चेंज नहीं होती, वेजिड वेजेस जो हैं वो रिजिड यानी कि कांस्टेंट रहती हैं। तो इसका मतलब क्या है, देखिए वेज यहाँ पे कारण समझिए, वेज रिजिडिटी का कारण क्या है। पहली चीज़ कि जो वर्कर्स हैं वो अनविलिंग है मनी वेजेस। रिजिडिटी का मतलब है चीज़ कांस्टेंट रह रही है, उसमें बदलाव नहीं आ रहा। तो पहले इसमें उसने रीज़न बताया है मनी इल्यूजन का। मनी इल्यूजन का क्या मतलब होता है? मनी इल्यूजन का मतलब होता है workers fail to realise that value of money Changes when price rises, वही चीज़ जो मैंने अभी समझाई है कि वर्कर्स ये समझ ही नहीं पाते कि अगर प्राइस बढ़ेगा तो प्राइस बढ़ने से उनके जो पैसे की वैल्यू है वो कम होगी, यानी कि प्राइस बढ़ने से उनकी रियल इनकम कम होगी, वो ये चीज़ समझ नहीं पाते। ठीक है, वो ये चीज़ समझ नहीं पाते। तो दैट्स द रीज़न कि यहाँ पर मनी वेजेस जो हैं ये कांस्टेंट रह रही हैं। मनी वेजेस में वो किसी भी तरह की चेंज डिमांड नहीं करते। मान लीजिए, एक एग्जांपल देती हूँ, मान लीजिए अगर प्राइजेस बढ़ के चार से पाँच परसेंट हो गया, अगर मुझे समझ में ही नहीं आई, मुझे समझ में ही नहीं आई कि प्राइजेस बढ़ने से मेरी रियल वेजेस कम हो जाएंगी, तो मैं अपनी वेजेस ज़्यादा डिमांड करूँगी ही नहीं। मैं कहूँगी नहीं, नहीं मुझे ज़्यादा वेजेस दो, प्राइजेस बढ़ गए हैं। बात समझे? वर्कर्स मनी इल्यूजन में रह रहे हैं, वो ये, ये चीज़ रियलाइज़ नहीं कर पा रहे कि प्राइस बढ़ने से उनकी रियल वेजेस कम हो रही हैं, इसलिए वो ज़्यादा वेजेस की डिमांड ही नहीं कर रहे। ठीक है, that's the reason of wage rigidity कि मनी वेज कांस्टेंट रह रही है, रिजिड रह रही है, क्योंकि वर्कर्स ज़्यादा वेजेस की डिमांड नहीं कर रहे, क्योंकि वो इस चीज़ को रियलाइज़ ही नहीं कर पा रहे कि प्राइजेस बढ़ने से उनकी वेजेस, रियल वेजेस कम होंगी। समझे बात? दूसरा कारण है, कुछ कंट्रैक्ट्स होते हैं, जैसे तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट है कि हम हमको तुमने तुमको इतना ही पे करना है, इससे ज़्यादा इससे कम पे नहीं करना। उन कॉन्ट्रैक्ट्स के कारण भी वेजेस, मनी वेजेस कांस्टेंट रहती हैं। कुछ मिनिमम वेज लॉज बने होते हैं कानून के कि इतनी वेजेस आपको वर्कर्स को पे करनी ही करनी है, दैट्स वाई प्रोड्यूसर्स वेजेस को कम नहीं कर सकते। चौथी चीज़ जो केन्स ने दी है that is efficiency wages. Efficiency wages, efficiency wages का कंसेप्ट बड़ा दिलचस्प है। केन्स कहता है कि वर्कर्स को ना एक मिनिमम लेवल वेजेस का देना चाहिए, एक अच्छा खासा एफिशिएंसी वाला लेवल देना चाहिए। वर्कर्स की वेजेस जो है उस एफिशिएंसी वाले लेवल से कम नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उससे उनके काम करने की गुणवत्ता कम होगी। सो एफिशिएंसी वेजेस वो वेजेस हैं जिस पे वर्कर्स की काम करने की गुणवत्ता अच्छी चल रही है, दैट मीन्स एफिशिएंटली वो काम कर रहे हैं। अगर हम उनकी वेजेस उस लेवल से कम कर देंगे तो कहीं ना कहीं उनके काम करने की गुणवत्ता कम होगी। That is also a reason of wage rigidity. ठीक है, आया कुछ समझ में? तो बेसिकली मैंने आपको केन्स में दो कंसेप्ट समझाए हैं। वेज जो है ये रिजिड क्यों रहती है, एक कंसेप्ट सॉरी समझाया है, वेज जो है ये रिजिड क्यों रहती है, वेजेस जो है, मनी वेजेस जो है ये कांस्टेंट क्यों रहती हैं केन्स के मॉडल में, उसके क्या कारण होते हैं। मनी इल्यूजन का कंसेप्ट भी आपको क्लियर हो गया है ना। चलो तो यहाँ तक ही आज ख़त्म करेंगे। तो हमने क्या क्या किया एक बार देख लेते हैं थोड़ा सा। तो मैंने आपको सबसे पहले क्लासिकल की थ्योरी का बेसिक और उसकी एजम्पशन समझाई, सेज लॉ के बारे में हमने पढ़ा, फिर हमने डायग्रामेटिकली एक्सप्लेनेशन से समझा कि फ्लेक्सिबल वेजेस के कारण या फ्लेक्सिबल रेट ऑफ इंटरेस्ट के कारण हम इक्विलिब्रियम में पहुंच जाते हैं।
है ना। क्लासिकल्स के क्रिटिसिज्म की हमने बात की, क्लासिकल डिकॉटमी समझा, एग्रीगेट सप्लाई कर्व समझा, फिर हमने केन्स की थ्योरी स्टार्ट की, इफेक्टिव डिमांड क्या होता है, ये सब चीज़ों में रिलेशनशिप एस्टेब्लिश किए हमने, है ना। फिर हमने क्लासिकल एंड केन्स में डिफरेंस देखा कि ये डिफरेंस कहाँ पर है, और फिर मैंने आपको केन्स का ये वाला कंसेप्ट समझाया कि वेजेड कांस्टेंट, वेजेस जो है कांस्टेंट क्यों रहती हैं। अभी भी आपको कोई डाउट है तो एक बार इस लेक्चर को रिपीट करके दोबारा से देखना, ठीक है, दोबारा से देखना। मैथमेटिकल economics के लिए कोई एक book I will not prefer. आप आई थिंक कि आपको पी वाई क्यू से, मॉक टेस्ट से या क्लासेस से ही रिवाइज करना चाहिए, इससे अच्छा कुछ नहीं है, ठीक है। चलो, सो अगर आपको session अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा दूसरों के साथ भी, और दूसरों को भी इसका फ़ायदा पहुंचे, क्योंकि ये बेसिक कंसेप्ट्स अभी तक कईयों के क्लियर नहीं हैं। दूसरे एग्ज़ाम्स की, अगर आप किसी और एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए भी ये कंसेप्ट्स आपके बहुत हेल्पफुल रहेंगे। तो बेसिकली आज का लेक्चर आपका कौन सी रेफरेंसेस बुक्स से था? macroeconomics की M L Jhingan book plus H L Ahuja की बुक प्लस जो मेरी बुक है ugc net economics की, ठीक है, इन बुक से मिक्स था। Okay, so thank you very much, take care, bye bye.